एक्सरसाइज थ्री में तो आप लोगों ने कमाल करके दिखा दिया। बहुत सारे लोगों ने सॉल्व करी exercise three and I am really very proud of you कि आप लोग इतना कुछ सीख रहे हैं। आज के इस वीडियो में मिलेगा शाउट आउट और मैं आप लोगों के सॉल्यूशंस को देखकर उन पर React करने वाला हूँ इस वीडियो में, ताकि आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग इंप्रूव हो सके सीएसएस की। हाई एनर्जी के साथ वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच ओपी ज़रूर लिख देना यार। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में। Let's roll the intro alright guys तो मैं आ चुका हूँ वापस अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में, अभी चलता हूँ और आप लोगों को आज मैं देने वाला हूँ शाउट आउट बहुत सारे लोगों ने अलग अलग तरीके इस्तेमाल करे इस एक्सरसाइज को सॉल्व करने के and I am really very proud यार, आप लोगों ने काफ़ी बढ़िया तरीके इस्तेमाल किए। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैंने यहाँ पर इंडेक्स डॉट एच बनाई हुई है और इस इंडेक्स डॉट एच के अंदर मैं अपने कार्ड को डिज़ाइन करूँगा, ठीक है? और यहाँ पर बॉडी में सिंपली मैं एक डिव डॉट कार्ड डालूँगा और कार्ड डालने के बाद मैं यहाँ पर एक स्टाइल डालूँगा और स्टाइल डालने के बाद मैं कुछ स्टाइल इस कार्ड को दूँगा। और मैं यहाँ पर सिंपली अपनी बॉडी में सबसे पहले क्या करूँगा, बैकग्राउंड कलर ग्रे दे दूँगा, ठीक है? बैकग्राउंड कलर मैंने ग्रे दे दिया, यहाँ पर कार्ड में मैं बैकग्राउंड कलर दे दूँगा वाइट ताकि ये अलग ही दिखे और उसी के साथ साथ इसको एक विड्थ एंड हाइट दे दूँगा, विड्थ इसको दे दूँगा लेटर से मैं इसको विड्थ देता हूँ 344 पिक्सल्स और इसको हाइट देता हूँ लेटर से 444 पिक्सल्स। ये मेरा कार्ड जो है ये कुछ इस तरह से दिख रहा है, मैंने पिक्सल्स में लिखा है तो ये ऐसा दिख रहा है। मैं इसको 144 पिक्सल्स कर देता हूँ, इसको 344 कर देता हूँ या 244 ऑल्सो लुक्स गुड। मुझे सिंपली अपने कार्ड को डिज़ाइन करना है, that's it. और आप ट्रायल एंड एरर से एक आइडियल कार्ड की विड्थ एंड हाइट तक पहुंच सकते हैं, बट अभी इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि ये कैसा दिखे, मुझे इस तरह का कार्ड अचीव करना है। तो सबसे पहली फुर्सत में मैं क्या करूँगा, इसको एक बॉर्डर रेडियस दे दूंगा और बॉर्डर रेडियस इसको दे दूंगा थ्री पिक्सल्स की, जिसको मैं बढ़ाकर सेवन पिक्सल्स तक कर सकता हूँ जब तक कि मुझे एक डिज़ायर्ड कर्व यहाँ पर अचीव ना हो जाए। जो मैं यहाँ पर देने वाला हूँ ना, मैं वही डाल दूंगा यहाँ पर एक डिव डॉट इमेज नाम के कार्ड में, जिसमें मैं डालने वाला हूँ एक इमेज को। और मैं यहाँ पर एक इमेज डालूंगा और इस इमेज को मैं लेकर आऊँगा image of a boat, let us say man with boat, ठीक है। Let's do this. कोई सी भी इमेज, कोई सी भी इमेज आप ले सकते हो, एक स्टॉक इमेज डाउनलोड कर लो या तो, या उसका अगर आप यूआरएल ले लेते हो तो उससे अच्छी कोई बात ही नहीं है। तो ये मैं पेक्सेल से ही यूआरएल इसका उठा लेता हूँ एंड मैं इसको यहाँ पर डालूंगा ना, ये ओवरफ्लो करेगी फॉर श्योर, ये ओवरफ्लो कर रही है, ठीक है। तो इसके लिए या तो आप विड्थ हाइट का इस्तेमाल कर लो, ठीक है। मैं विड्थ इसकी कर देता हूँ वन एट्टी एट पिक्सल्स, ठीक है। और जो डॉट इमेज है, जो डॉट इमेज है उसको मैं पैडिंग दे दूंगा। पैडिंग कितने की दूंगा मैं, देखो 198, ये थी 194, इसको मैं करता हूँ 198, 10 पिक्सल्स बचे मेरे पास, चारों दिशाओं से 5-5 पिक्सल की दे दूंगा पैडिंग, ठीक है। और ये देखो ये बिल्कुल इस तरह से आ गया। और जो बॉर्डर रेडियस थी मेरी, बॉर्डर रेडियस बिल्कुल वही दे दूंगा जो कि यहाँ पे थी, आप देख सकते हो। इमेज को नहीं दूंगा बॉर्डर पिक्सल, डॉट इमेज की इमेज को दूंगा, डॉट इमेज की आईएमजी को दूंगा ये बॉर्डर रेडियस।
तो बॉर्डर रेडियस मैंने दी तो ये देखो ये इस तरह से आ गया, ठीक है। देखो इस कार्ड को डिज़ाइन करने के पचास तरीके हो सकते हैं। फ्लेक्स बॉक्स भी बहुत सारे लोगों ने यूज़ किया है। मैं तो चैलेंज दे रहा हूँ कि भाई मैं फ्लेक्स बॉक्स यूज़ ही नहीं करूँगा। मैं इसके बाद यहाँ पर एक कैप्सूल्स का डिव बनाऊंगा। मैं यहाँ पर लिखूंगा div dot capsules, div dot capsules, यहाँ पर मेरी कैप्सूल्स आ जाएंगी और यहाँ पर मैं डालूंगा डिव डॉट कॉन्टेंट, ठीक है। और यहाँ पर मेरा एक तो एच वन आएगा और उसमें मैं लिख दूंगा लेटेस्ट से हैरी, और इसके बाद मेरा एक पैराग्राफ हो जाएगा जिसमें मैं अपना लॉरेम 23 लिखूंगा या लेटेस्ट से लॉरेम मैं लिख दूंगा, हाँ लॉरेम 23 लिख देता हूँ। अब जो डॉट कंटेंट है मेरा, डॉट कंटेंट, मैं कहूँगा भाई साहब देखो डॉट कंटेंट का जो पी है ना उसकी फॉन्ट साइज़ करो कम, ठीक है। क्या करो फॉन्ट साइज़ उसकी कम, थर्टीन पिक्सल्स कर दो। यार इससे तो बात बनी नहीं, तो मुझे यार अपना कार्ड ही बढ़ाना पड़ेगा, कार्ड थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा यार, ऐसे काम नहीं चलेगा। चलो बड़ा कर लेते हैं कार्ड अपना, क्या जा रहा है, यही तो मुझे हाइट ही तो चेंज करनी है इसकी। मैंने 300, हाँ ठीक है अभी ठीक है। तो ये कार्ड मैंने कुछ इस तरह से कर दिया। अब डॉट कंटेंट है यहाँ पर, तो इसमें एक पैडिंग देते हैं, कितनी पैडिंग दें, थ्री पिक्सल्स की दे दें, थर्टीन पिक्सल्स की दें, थर्टीन की देते हैं, ठीक है। थर्टीन पिक्सल्स की मैंने यहाँ पर पैडिंग दे दी। अब आप देख सकते हो कि कुछ इस तरह से दिख रहा है। फॉन्ट डेफिनेटली मुझे डाउनलोड करना पड़ेगा गूगल फॉन्ट से जाकर, बट मैं कैप्सूल्स डाल देता हूँ यहाँ पर दो। एक तो मैं यहाँ पर स्पैन लिखूंगा और लिख दूंगा कैप्सूल के अंदर नेचर, ठीक है, मैं लिख दूंगा यहाँ पर नेचर और कैपिटल एन कर देता हूँ। और दूसरी जो कैप्सूल है मेरी वो क्या है, वो है मेरी लेक, ठीक है, लेक लिख देता हूँ यहाँ पर, लेक लिख दिया मैंने यहाँ पर सिंपली, और नेचर और लेक। अब जो डॉट कैप्सूल्स है, डॉट कैप्सूल्स के अंदर हमारा जो स्पैन है उस, उसको हमें स्टाइल करना है। किस तरह से स्टाइल करना है, हमें इस तरह से स्टाइल करना है कि उसमें बॉर्डर देंगे two pixel solid black and will see कि हमें और बड़ा देना पड़ सकता है। पैडिंग देंगे let us say four pixels and will keep on increasing it अगर हमें लगा नीड है तो। और जो डॉट कैप्सूल्स है हमारी, यानी कि ये वाला एलिमेंट डॉट कैप्सूल्स इस डिव को टारगेट करेगा, हम क्या करेंगे डॉट कैप्सूल्स के अंदर पैडिंग देंगे और वो होगी पैडिंग टॉप बॉटम से ज़ीरो और लेफ्ट राइट से thirty four pixels. And I am not referring to any sheet, ऐसा नहीं है मैं देख के कोड लिख रहा हूँ, सब यहाँ से आ रहा है, निकल रहा है, ठीक है। पैडिंग फोर पिक्सल्स। अब इसको टू पिक्सल ना करके वन पिक्सल कर सकता हूँ, या फिर अगर मुझे ये लग रहा है कि यार थोड़ा ज़्यादा डार्क हो गया, इसको मैं ग्रे कर सकता हूँ, ठीक है। बॉर्डर रेडियस ऐड कर सकता हूँ, बॉर्डर रेडियस मेरी मर्जी मैं कितनी ऐड करूँ, लेकिन मैं कुछ इस तरह से ऐड करूँ, बढ़ा दूंगा तो बिल्कुल गोल हो जाएगा, ठीक है। पैडिंग को वन पिक्सल करूँगा तो ऐसा हो जाएगा। और आप देख सकते हो यहाँ पर इसकी फॉन्ट भी मैं छोटी करता हूँ, मैं कह सकता हूँ कि यार फॉन्ट साइज ट्वेल्व पिक्सल ताकि ये कैप्सूल्स थोड़ी सी छोटी हो जाए। बट अगेन ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, अगर आप चाहते हो टॉप बॉटम से वन पिक्सल हो, लेफ्ट राइट से थ्री पिक्सल हो, ये भी कर सकते हो, थोड़ी कैप्सूल आपकी चौड़ी हो जाएगी। उप्स, हाँ ठीक है, चौड़ी हो गई थोड़ी कैप्सूल। तो हाँ आप यहाँ पर देख सकते हो क्या चीज़ अच्छी लग रही है क्या नहीं। अब देखो ये स्टार्टिंग पे मैंने पैड ना थोड़ी सी ज़्यादा कर दी। पैडिंग में क्या होता है ना कि आप अलग अलग वैल्यूज़ ऐसे कर सकते हो, जैसे मैं इसको ऐसे कर दूँ ठीक है। तो मैं इसको इंडिविजुअली यहाँ पर कंट्रोल कर सकता हूँ कि कौन सी वाली पैडिंग कितनी होगी, ठीक है। तो अगर मैं आप लोगों को इसको दिखाऊँ अभी, यहाँ पर ओपन इन ब्राउज़र करते हैं इसको, और मैं राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करूँ तो आप लोग देखना कि जो ये स्पैन है, ध्यान से देखना मेरी बात को, जो ये स्पैन है, इसको बंद करता हूँ, डिव कैप्सूल्स के अंदर स्पैन है, इसमें मैंने बॉर्डर दिया है और मैंने कैप्सूल्स के अंदर दी है पैडिंग। तो ये देखो ये ज़ीरो वाली पैडिंग कौन सी है, थर्टी फोर वाली पैडिंग कौन सी है। देखो मैं थर्टी फोर को कम करता हूँ अगर, तो कौन सी वाली कम हो रही है पैडिंग आप देख सकते हो, ठीक है। फिर मैं अगर ये वाली पैडिंग को कम ज़्यादा कर रहा हूँ तो कौन सी वाली हो रही है आप देख सकते हो। तो ये जो है लेफ्ट राइट की होती है और ये दोनों जीरो जीरो जो दे रखी है वो टॉप बॉटम की होती हैं, ये टॉप की होती है, ये बॉटम की होती है। तो चारों दिशा से अलग अलग पैडिंग हम लोग दे सकते हैं अगर चाहें तो, ठीक है, लेकिन मैं अभी नहीं दे रहा हूँ। फिर उसी के साथ साथ आप देखो ये जो कंटेंट है, कंटेंट में मैंने कुछ पैडिंग दे रखी है, कंटेंट में और एच वन में भी कुछ पैडिंग मिली हुई है। तो एक काम करते हैं कि जो ये एच वन की पैडिंग है टॉप बॉटम की, स्टार और मार्जिन ज़ीरो करते हैं एक तो, ठीक है, और एक पैडिंग को ज़ीरो कर देते हैं, ठीक है। तो मार्जिन ज़ीरो पैडिंग ज़ीरो, अभी देखो ये ऊपर आ गया। कंटेंट के एच वन का फॉन्ट साइज थोड़ा मुझे छोटा करना है, ठीक है। तो मैं डॉट कंटेंट एच वन के फॉन्ट साइज़ को, इनफैक्ट इसको ना मुझे एच टू यूज़ करना चाहिए, एच वन यूज़ करना ही नहीं चाहिए। फॉन्ट साइज अपने आप कम हो जाएगा क्योंकि एच वन तो मेन हेडिंग होती है, ये कार्ड है तो इसमें मैं एच टू लिखता हूँ, सेकेंडरी हेडिंग रखता हूँ इसको। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने बहुत क्लोजली इस कार्ड को बना दिया है। पूरा भी अगर मैं चाहूँ इस कार्ड को थोड़ा इधर शिफ्ट करना वो भी कर सकता हूँ। मैं सिंपली बॉडी पर दे दूँगा जो भी चीज़ मुझे देनी है। मैं यहाँ पर एक पैडिंग सी दे दूँगा कुछ बॉडी को, से 45 पिक्सल, थोड़ा शिफ्ट हो जाएगा, दिख जाएगा कार्ड कहाँ पर है, ठीक है। तो ये कार्ड थोड़ा निकल कर इधर आ गया, टॉप से भी थोड़ी सी आप देखो स्पेसिंग है, तो काफ़ी मैंने क्लोज बना लिया। अब अगर कोई डिज़ाइनर मेरे से टच में, मैं उससे पूछूंगा भाई कि तुमने कौन सी फॉन्ट यूज़ करी, यानी जिसने भी ये वाला डिज़ाइन निकाला है मैं उससे पूछूंगा भाई कौन सी आपने फॉन्ट यूज़ की हुई है इसमें, मुझे बताएगा, कहेगा यार ये है। अब देखो इसका कलर ग्रे है तो लेट्स मेक इट ग्रे, ठीक है। तो जो मेरा कॉन्टेंट है उसका जो पी है उसका जो कलर होगा, ठीक है, तो ये ग्रे कर दिया मैंने, ठीक है। और जो कंटेंट है उसका फॉन्ट हम पॉपिंस यूज़ कर सकते हैं। आ, वैसे एक व्हाट फॉन्ट नाम की एक्सटेंशन आती है, what font, जो कि आपको बता देगी कौन सा फॉन्ट यूज़ हो रहा है कहीं पर भी। बट मैं अभी गूगल फॉन्ट पे जाकर पॉपिंस को मैं यूज़ करूँगा। And I am not referring to any paper, मैं डाउनलोड नहीं करूँगा फैमिली, अगर आप चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो इसको इस तरह से और आप फिर अपने पीसी में इंस्टॉल कर सकते हो। तो ये आपके पीसी में इंस्टॉल हो जाएगी, लेकिन फिर आपके पीसी पे ही चलेगी। आप ऐसा नहीं चाहोगे, आप चाहोगे कि जब मन चाहे आप इसको इस्तेमाल कर सको। तो लेटर से मैं ये वाली ऐड करना चाहता हूँ, बोल्ड वाली, और मैं इसको कॉपी करूँगा। इंपोर्ट वाला मुझे थोड़ा ज़्यादा पसंद आता है तो मैं इसे कॉपी करूँगा। इसे कॉपी करके मैं अपने कोड में पेस्ट कर लूँगा और यहाँ पर लिखूँगा एट द टॉप, और इंपोर्ट करके इसको मैं ये वाली चीज़ जहाँ भी लिखूँगा मेरी पॉपिंस यूज़ हो जाएगी। तो आप देखो यहाँ पर मैं जब इस तरह से लिखूंगा यहाँ पर बल्लू भाई नहीं पॉपिंस यूज़ करना है मैंने, हालांकि मैंने बल्लू भाई भी इंपोर्ट कर ली है। कैसी लग रही है बल्लू भाई? बल्लू भाई भी बुरी नहीं लग रही है बाय द वे. तो मैं ये कर सकता हूँ, ठीक है। और डेफिनेटली फॉन्ट साइज़ मैं चेंज कर सकता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया है। और मैं अगर इसको थ्री पिक्सल्स करूँ तो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, तो मैं इसको ना करता हूँ नाइन पिक्सल्स कर देता हूँ इसको, और ये तो ठीक है ही। फिर इसके बाद मैं बल्लू भाई यूज़ करूँगा, पता है कहाँ पर? मैं बल्लू भाई यूज़ करूँगा यहाँ पर नेचर और लेक जो लिखा हुआ है। तो जो मेरा स्पैन है, कैप्सूल का स्पैन है, उसमें मैं ये बल्लू भाई डाल दूँगा, ठीक है। तो ये बल्लू भाई ऐसा दिखेगा मेरा नेचर और लेक। I know कि इससे काफ़ी डिफरेंट दिख रहा है, बट अगेन यार आप कर सकते हो ऐसा। मुझे इसकी ये भी बढ़ा देनी चाहिए थोड़ी बहुत बॉर्डर रेडियस, और ये जो मैंने यहाँ पर वन पिक्सल लिया हुआ है, शायद मुझे इसको टू करना चाहिए। फॉन्ट साइज इसका थोड़ा और छोटा हमें करना चाहिए, सिक्स पिक्सल थोड़ा ज़्यादा कम हो गया I guess. But again यार जब आप ना एक वेबसाइट बनाओगे तो आपको आपका डिज़ाइनर बताएगा कि किस तरह से आपको चीज़ें करनी है। तो यहाँ पर मैंने सेवन कर दिया, नेचर लेक जो भी इसमें यहाँ पर डिफरेंस है वो आप देख लेना अपने आप ही, ठीक है। अब यहाँ पर ना मुझे कैप्सूल अच्छी नहीं लग रही है सच बताऊँ तो। मैं इसको जो पैडिंग है ना इसकी, इसको करता हूँ ज़ीरो और इसको थोड़ा और बढ़ा देता हूँ, जो टू पिक्सल हो रखी है, हाँ सिक्स पिक्सल्स काफ़ी बढ़िया लग रही है। ज़ीरो सिक्स पिक्सल्स कर दिया मैंने इसको। और स्पेसिंग वगैरह भी देखता हूँ यहाँ पर, स्पेसिंग तो ठीक लग रही है मुझे। मे बी मे बी कैप्सूल्स में मैं सबसे पहले इसके स्पैन की जो ये है इसको ज़ीरो सिक्स पिक्सल्स करता हूँ, ज़ीरो सिक्स पिक्सल्स मैंने इसको कर दिया। और जो मेरी कैप्सूल्स है उसकी जो पैडिंग है जो मैंने ये थर्टी फोर दे रखी है, मे बी इसको मैं थोड़ा सा कम करना चाहूँगा, थर्टी करूँ क्या, ट्वेंटी एट करके देखता हूँ। हाँ सही लग रही है, थोड़ा इधर आ गया कैप्सूल। और ये जो हैरी लिखा हुआ है ना यार इसके टॉप बॉटम की, तो मुझे बहुत ही बुरी लग रही है ये चीज़। ये देखो कंटेंट पे पैडिंग दी हुई है, मैं कंटेंट की पैडिंग को हटाना चाहूँगा यार, कंटेंट में पैडिंग थर्टीन को हटाना चाहूँगा। कहाँ पर है कंटेंट पे पैडिंग थर्टीन, ये है, इसको हटाऊंगा यार, ये इसको थ्री कर दूंगा, या फिर मे बी मैं इसको थ्री पिक्सल्स थर्टीन पिक्सल्स करूँगा, ट्वेल्व पिक्सल्स कर दूंगा, ठीक है, या थर्टीन पिक्सल्स, ठीक है। लेफ्ट राइट से थर्टीन पिक्सल्स ठीक है, टॉप बॉटम से थर्टीन पिक्सल्स बिल्कुल ठीक नहीं है, ठीक है। फाइव थर्टीन, हाँ लुक्स गुड, मे बी थोड़ा और बढ़ाऊंगा, सात कर दूँ क्या, हाँ ठीक है। तो जब आपको कार्ड अपना अच्छा लगने लग जाए तब आप रुक जाओ। फॉन्ट साइजेस आपको अच्छे नहीं लग रहे, चेंज कर लो। एच टू का फॉन्ट साइज आप लोग को अच्छा नहीं लग रहा है, चेंज कर लो आप लोग, ठीक है। तो कोई ऐसी बात नहीं है कि आप लोग जो है इसको चेंज नहीं कर सकते, डेफिनेटली कर सकते हो चेंज आप। अब एक चीज़ और दिखाता हूँ मैं आप लोगों को, जो आपका यहाँ पर कार्ड है इसकी हमने हाइट दी हुई थी, अगर आप इसकी हाइट ना दो ना तो ये ऑटो एडजस्ट हो जाएगा। एंड मे बी जो कार्ड है मैं इसमें एक पैडिंग दे सकता हूँ और मैं कहूँगा कि यार मुझे सिर्फ टॉप बॉटम की पैडिंग चाहिए, तो मैं इसको 34 पिक्सल ज़ीरो कर दूंगा। या फिर अगर मैं चाहता हूँ सिर्फ बॉटम की पैडिंग चाहिए मुझे, तो मैं इसको कर दूंगा ज़ीरो ज़ीरो और जितनी भी मुझे नीचे चाहिए पैडिंग, लेट से मुझे चाहिए थर्टी फोर पिक्सल्स की, तो मैं ऐसे कर दूंगा। मेरा कार्ड डिज़ाइन हो चुका है, आप देख सकते हो। अब हाँ मुझे पता है एक बटन भी बनाना है मुझे, let's quickly make this button. यार ये तो भूल ही गया मैं, डिव डॉट बटन और यहाँ पर एक होगा बटन और इसमें लिखा होगा लेट से सबमिट, ठीक है। और ये जो बटन होगा इसमें टेक्स्ट अलाइन सेंटर करूँगा सबसे पहले, dot button text align centre, ये सेंटर पे आ गया। फिर इसके बाद जो इसका बटन है उसको स्टाइल करूँगा, डॉट बटन के अंदर को आप कर दो, सबसे पहले तो आप इसकी पैडिंग दो थ्री पिक्सल्स, ठीक है। फिर आप दो बॉर्डर रेडियस थ्री पिक्सल्स, ठीक है। लेट से थ्री पिक्सल्स नहीं तो नाइन पिक्सल्स, नाइन पिक्सल्स, ओके। तो बॉर्डर रेडियस दे दी मैंने। तो हम क्या कर सकते हैं, बैकग्राउंड कलर दे सकते हैं ब्लू, ठीक है। एंड ये ब्लू नहीं है मुझे पता है, थोड़ा ये वाला कलर है। और जब आप बनाओगे ना वेबसाइट्स आपको एग्जैक्ट कलर मिल जाएगा, टेंशन लेना ही मत, इसलिए लेना ही मत। और कलर वाइट है आई गेस, कलर वाइट है ना, कलर ब्लू है एक्चुअली, ये लाइट ब्लू है, ये डार्क ब्लू है, ये लाइट ब्लू है और कलर डार्क ब्लू है। हम्म, ओके, कलर डार्क ब्लू है, ठीक है। कुछ इस तरह से सीन है। और पैडिंग को बढ़ाया जा सकता है मे बी, तो इसको ज़ीरो पिक्सल्स थर्टीन पिक्सल्स करता हूँ। एंड रीड मोर ही लिखूँगा इसको मैं, बटन के अंदर रीड मोर ही लिखूँगा, आप टेंशन मत लो, रीड मोर लिखूँगा। फॉन्ट फॉन्ट जो है इसकी छोटी कर दूंगा थोड़ी बहुत, तो इसकी फॉन्ट साइज़ करूँगा ट्वेल्व पिक्सल्स, और शायद पैडिंग टॉप से भी मुझे देनी चाहिए, या फिर मैं इसको सात करके टॉप से पैडिंग देता हूँ चार, ठीक है। और फॉन्ट साइज़ को अगर हम थोड़ा और छोटा कर दें तो कैसा रहे, अगर मैं इसको एट पिक्सल्स कर दूँ तो कैसा रहे, हाँ रीड मोर। अब ना यहाँ पर जो आउटलाइन आ रही है ना, इसमें ये बॉर्डर सा आ रहा है, उसको देखना पड़ेगा वो कहाँ से आ रहा है। तो मैं बॉर्डर को नन करूँगा ताकि ये बॉर्डर चला जाए। एंड ये एग्जैक्ट कलर्स यार आप लोग पता कर लेना कौन से हैं, ठीक है। ये बटन थोड़ा सा और बड़ा है, मे बी मैं इसको सेवन पिक्सल्स करूँगा यहाँ से, और यहाँ से शायद नाइन पिक्सल्स करूँगा, शायद इसका फॉन्ट साइज भी बढ़ा दूँ मैं थोड़ा सा, ठीक है। और इसमें मार्जिन they दूँ, मार्जिन दे दूँ। बाय the way आप सिर्फ मार्जिन टॉप भी दे सकते हो, मार्जिन टॉप, और मैं दे सकता हूँ थ्री पिक्सल्स, ठीक है। कुछ इस तरह से भी मैं कर सकता हूँ, और ज़्यादा देनी है तो ज़्यादा दे सकता हूँ। तो ये देखो मेरा बन गया कार्ड एग्जैक्टली, लगभग लगभग तो बन ही गया है, एग्जैक्टली नहीं बना तो बॉर्डर रेडियस को थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा कर्वी करने के लिए इसको। हाँ अब ठीक है, पंद्रह पिक्सल ठीक है। अब देखो काफ़ी क्लोज हम आ चुके हैं, लेकिन ये का थोड़ा लाइट है, ठीक है, और लाइट कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मैंने और लाइट कर दिया। और ये रीड मोड जो है ये ये भी ब्लू कलर से है, तो इसको भी मैं ठीक करता हूँ, ये भी लाइट ब्लू से है, तो इस ये इस कलर से है, ठीक है। देखो एग्जैक्ट कलर आपको मिल जाएगा, फॉन्ट वेट बोल्ड भी कर सकते हैं हम। देखो जब आप किसी भी फ्रीलांसिंग क्लाइंट के लिए वेबसाइट बनाते हो तो कभी वो आपसे ये नहीं कहेगा कि यार ये ऐसा है वो वैसा है, उसको एग्जैक्ट चाहिए तो आपको देना पड़ेगा। बट अगर आपकी साइट अच्छी लग रही है तो उसको कभी प्रॉब्लम नहीं होगी, ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, ठीक है। वो कभी नहीं कहेगा कि यार मुझे एग्जैक्टली चाहिए, और अगर कहेगा भी तो आप उसको कॉल पे लेके स्क्रीन शेयर करके इंस्पेक्ट करके बता देना, कहना भाई बताओ अब कैसा लग रहा है। वो बोले यार ये अच्छा नहीं लग रहा है, तो आप डायरेक्टली उसको लेना कॉल पे, उससे कहना भाई अब बताओ अब कैसा लग रहा है। अगर अब भी अच्छा नहीं लग रहा है, अब अच्छा लग रहा है, ये कैसा है, ऐसे करके आप चेंज कर सकते हो यहाँ से। अगर वो कहेगा कि यार ये भी थोड़ा बड़ा करो, कर दो बड़ा, ठीक है। कभी कभी चीज़ अच्छी नहीं लगती है भाई, उसकी वेबसाइट है, कर दो, ठीक है, कभी मत बोलो। एक बार मैं एक वार्निंग दे देता हूँ कि भाई देखो ये थोड़ा ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है, ये अच्छा लग रहा है, लेकिन उसके बाद भी अगर मुझे मिलता है कि हाँ भाई ठीक है, हमें अच्छा लगना चाहिए, हाँ ठीक है, कर देता हूँ मैं, ठीक है। तो ये रहा मेरा कार्ड, ठीक है। मैंने एग्जैक्ट नहीं बनाया, मैं दोबारा बता दूँ कि एग्जैक्टली बनाने के लिए मुझे फॉन्ट, फॉन्ट साइज़ जो कि आपको फिग्मा फाइल में मिल जाते हैं वो चाहिए होंगे। मैंने फ्लेक्स बॉक्स का इस्तेमाल नहीं किया जो कि आइडियली मैं इस्तेमाल करता हूँ।
ग्रिड का भी कर लेता हूँ कभी कभी इस्तेमाल। फ्लेक्स बॉक्स का इस्तेमाल मैं बहुत ज़्यादा करता हूँ लेकिन कुछ इस तरह से हम लोग बना सकते हैं। एग्जैक्ट फॉन्ट भी मैंने यूज़ नहीं किया। अब इसी कार्ड को आप डुप्लीकेट कर सकते हो। आप मे बी कुछ इस तरह से जो कार्ड है तो यहाँ पर तो मैं इसको अगर डालूँगा यहाँ पर तो अब देखो एक और कार्ड मैंने बना दिया यहाँ पर, और मैं कार्ड में ही जो है मार्जिन टॉप दे दूँ अगर, कहाँ गया कार्ड मेरा, या सिर्फ मार्जिन ही दे दूँ फोर पिक्सल्स की, तो आप लोग देखो ये मेरे पास कार्ड आ गया एक और, तो कार्ड ही कार्ड मेरे पास यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। और अगर मैं चाहता हूँ ये जो कार्ड्स हैं सारे के सारे वो इस तरह से आए तो मैं डिस्प्ले फ्लेक्स लगा दूंगा। हालांकि डिस्प्ले फ्लेक्स के बारे में मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा, जस्ट आपको बताना चाहता हूँ कि फ्लेक्स बॉक्स कितने कमाल की चीज़ है जो कि आगे हम पढ़ने वाले हैं। एक आइडिया मिल जाएगा आपको इससे कि यार मैं बार बार यूज़, मतलब मैं इसके बिना रह नहीं पा रहा हूँ, मैं यूज़ यूज़ करे जा रहा हूँ, करे जा रहा हूँ। आप ही देखो ये इस तरह से आ गया, आप देख सकते हो इसको। तो ये ऐसे कार्ड्स आप लोग बना सकते हो, यहाँ पर अलग अलग चीज़ें आएंगी, आपकी एक तरह वेबसाइट ही बन गई है, ठीक है। अब एक चीज़ और करते हैं, बटन पर कर्सर पॉइंटर, क्या करते हैं, कर्सर पॉइंटर। तो यहाँ पर कर्सर पॉइंटर इस तरह से किया जाता है, ठीक है। अब अगर आप लोग चाहते हो कि बटन को होवर किया जाए तो उसका जो बैकग्राउंड कलर है वो थोड़ा सा लेटेस्ट से कलर और बैकग्राउंड कलर उसके चेंज हो जाए मे बी, ठीक है। अगर आप ऐसा कुछ चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। मान लो मैं चाहता हूँ कि होवर करने पर इसका बैकग्राउंड कलर थोड़ा सा डार्क हो जाए हल्का सा, और जो इसका कलर हो वो थोड़ा सा लाइट हो जाए ऐसे, ठीक है, तो वो भी मैं कर सकता हूँ। देखो अभी मैं इस पर लेके जाऊँगा एरो तो ये ऐसा हो गया। देखो मे बी मैं इसको वाइट ही कर दूँगा, बैकग्राउंड कलर इसका पूरा ही वाइट कर दूँगा, तो देखो ये ऐसा कुछ दिखेगा। पूरा वाइट करना मुझे ठीक नहीं लग रहा है, मैं एक काम करूँगा कि थोड़ा ज़्यादा हल्का कर लूँगा इसको कि यार कम से कम दिखे तो सही बटन कहाँ पर है। तो आप ये देख सकते हो ये ऐसे हो रहा है, ठीक है। तो कुछ ना कुछ हो रहा है जब आप एरो लेकर जा रहे हो तो उससे पता चल रहा है बटन है, ठीक है। सो I hope कि ये कार्ड आप लोग को अच्छा लगा। आप एग्जैक्टली बहुत सारी चीज़ें इसमें कर सकते हो, लेकिन अब हम लोग चलेंगे शाउट आउट देने के लिए उन लोगों को जिन्होंने इस कार्ड को डिज़ाइन किया। सो गाइस मैंने यहाँ पर स्क्रॉल कर लिया, काफ़ी टाइम लगा मुझे। सबसे पहले आदित्य को शाउट आउट, इरफान अली को shout out, program in word को शाउट आउट, मोहम्मद तनवीर आलम को शाउट आउट, रूल ब्रेकर को शाउट आउट, आलोक चौधरी को shout out, R R C gaming को शाउट आउट, डेवलपर फाउंडेशन। फिर फेलिक्स ने सॉल्यूशन दिया नहीं है, सिर्फ चैलेंज एक्सेप्ट किया है। यहाँ पर R R C gaming winner है। फाइनली क्या होता है ना कि आपका जो कोड है वो काम करना चाहिए। उसी के साथ साथ और शाउट आउट्स मैं देना चाहता हूँ फेलिक्स को, ग्रांड नावेद खान, ग्रेट नावेद खान को, सुभाष त्रिकास को, नितिन सक्सेना को, सैफ अंसारी को, कुमाल तारिक को, सबा सहर को, स्पोर्ट्स टॉक को, दिलीप गुजर, फिर बिज गेमर राहुल मेहता, फिर ट्रेंडी ट्रेजर, खुबैल बीटेक। कुछ लोगों को ऊपर से शाउट आउट दूंगा रैंडमली उठा के, शिव, महापुर और जैन अली को दूंगा, फिर कोर ज़ेरो को दूंगा, फिर शकील अहमद को दूंगा, फिर ज़ुबैर खान को दूंगा, फिर कोड विद रोहित को दूंगा, फिर प्रियांशु को दूंगा, फिर इट्स शिवो को दूंगा, फिर फन गेमर को दूंगा, फिर उज़ैर नासिर को दूंगा, फिर इट्स मी दिलीप को दूंगा, फिर ऋषभ शाक्य को दूंगा और अभिषेक कटियान को शाउट आउट बिल्कुल दूंगा। तो इसी के साथ अगली एक्सरसाइज के सॉल्यूशन में हम लोग मिलेंगे और अगली एक्सरसाइज और भी तगड़ी होने वाली है, इसलिए यार जो मज़ा है वो लोड कर लो आप लोग। और अगली एक्सरसाइज बहुत जल्दी पोस्ट होने वाली है, मैं आप लोग को बता दूं। अगर आप लोगों ने अभी तक Sigma Web Development Course की playlist एक्सेस नहीं करी है और कोड एक्सेस नहीं किया है तो अभी के अभी कर लो, अभी के अभी मुझे सब लोग करके दिखाओ Sigma Web Development Course की playlist एक्सेस। बुकमार्क होना चाहिए सबके लैपटॉपों पे। अगर आप मुझे कभी मिले और आपके लैपटॉप में बुकमार्क नहीं मिली मुझे तो देख लेना, फिर आप यहाँ पर क्लिक करके सेव भी कर लेना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.